हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपके साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों क्लास टेंथ का हमारा चैप्टर चल रहा है control and coordination in plants, जिसमें आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट टू। और आज हम क्या पढ़ेंगे बच्चों, पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था कि प्लांट्स में मूवमेंट कितने टाइप्स के होते हैं, उसके हमने क्लासिफिकेशन देखे थे। और आज हम tropic movement को अच्छी तरीके से पूरा इसको डन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले tropism, देखिए tropism में ट्रॉपस मतलब होता है टर्न करना। क्या टर्न करना, तो कौन टर्न करेगा? टर्न करने का मतलब होता है मुड़ना या उधर की तरफ झुक जाना, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं टर्न करना। जैसे रोड पे आप देखते हैं ना कि रोड पे भी हम सीधे सीधे चल रहे हैं, तो बोला जाता है ना कि अगर आपको उनके घर पे जाना है तो आपको सीधे सीधे रोड पे जाते हुए और फिर आपको राइट की तरफ टर्न करना है, ठीक है। टर्न करने का मतलब कि उधर की तरफ मुड़ जाना, ठीक है। तो टर्न मतलब होता है मुड़ना, और tropism में जो ट्रॉपस वर्ड है इसका मतलब होता है मुड़ना, ठीक है। तो मुड़ना तो है कि, आ, मतलब किधर मुड़ेंगे और क्यों मुड़ेंगे। तो बच्चों जैसे मैं अभी आपको बता रही थी कि रोड पे हम जा रहे हैं और हमको पर्टिकुलर किसी के घर जाना है तो हमको सीधे जाकर के राइट की तरफ टर्न लेना होगा, ठीक है। तो हम राइट की तरफ मुड़ क्यों रहे हैं, क्योंकि हमको पर्टिकुलर उनके घर जाना है, ठीक है। मान लो कोई भी है, कोई भी राम प्रसाद है, हमको राम प्रसाद जी के घर पे जाना है, तो it means कि हमको सीधे जाकर के और राइट में टर्न लेना है, तब जाकर के हम राम प्रसाद जी के घर पे पहुंचेंगे, ओके। इसी तरीके से है कि टर्न तो करेगा, कौन टर्न कर रहा है, प्लांट टर्न करेगा। क्या पूरा प्लांट टर्न करेगा? नहीं, टर्न करेगा केवल प्लांट का ऑर्गन, ठीक है। पूरा का पूरा पेड़ ही या प्लांट मतलब या तो पूरा वृक्ष या पूरा प्लांट ही नहीं मुड़ जाएगा, ठीक है, पूरा पौधा नहीं मुड़ेगा, उसका ऑर्गन, ठीक है, प्लांट का ऑर्गन मूव करेगा। टर्न कौन करेगा, तो सबसे पहली बात है टर्निंग, ठीक है। टर्न मतलब आप समझ गए कि मुड़ना होगा, झुकना होगा। कौन टर्न करेगा, तो प्लांट का ऑर्गन टर्न करेगा, पूरा प्लांट नहीं, प्लांट का ऑर्गन टर्न करेगा। किसकी तरफ टर्न करेगा, तो टर्न करेगा बच्चों एक्सटर्नल स्टिमुलाई की तरफ, ठीक है। देखिए एक्सटर्नल स्टिमुलाई मतलब बाहर से जो भी, जैसे सनलाइट है या लाइट है, कोई भी लाइट है, वाटर है, केमिकल्स है, ठीक है, इनकी तरफ मुड़ना, ठीक है। क्या हम इनकी तरफ ही टर्न करेंगे? नहीं, इनकी तरफ भी टर्न कर सकते हैं। इनको बोला जाता है स्टिमुलस, ठीक है। तो स्टिमुलस की तरफ मुड़ना, किसका मुड़ना, प्लांट के ऑर्गन का मुड़ना, पूरे प्लांट का नहीं, प्लांट के ऑर्गन का स्टिमुलस की तरफ मुड़ना या स्टिमुलस से दूर जाना, दोनों ही बातें हैं। ऐसा नहीं है कि हम केवल प्लांट की मतलब उस स्टिमुलस की तरफ जाएंगे। ये रहा स्टिमुलस, तो देखो स्टिमुलस की तरफ भी जाएंगे स्टिमुलस उधर है, राम प्रसाद का घर उधर है, तो उनकी तरफ अगर हम टर्न कर रहे हैं, उनकी तरफ भी टर्न कर सकते हैं, या हो सकता है कि हमको राम प्रसाद के घर पे नहीं जाना है, हमको मोहन प्रसाद के घर पे जाना है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे कि राम प्रसाद के घर पे आप पिछली बार गए थे ना, तो राइट टर्न लिया था ना, तो वहीं से लेफ्ट टर्न लोगे तो आप मोहन प्रसाद के घर पे जाओगे। तो हमको राम प्रसाद के रेफरेंस में हम बता रहे हैं कि आपको राम प्रसाद के अपोजिट में टर्न लेना है, ठीक है। तो स्टिमुलस की तरफ जाना या स्टिमुलस से दूर जाना, दोनों ही बातें हैं, ठीक है। टर्निंग होगी, मुड़ना होगा, किधर मुड़ना होगा, या तो उनके घर की तरफ ही मुड़ना है या उनके घर से दूसरे साइड में, अपोजिट साइड में मुड़ना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि मूव तो करेंगे, प्लांट के ऑर्गन मूव करेंगे टूवर्ड, या तो स्टिमुलस की तरफ इसको टर्न करेंगे, मूव करेंगे, या अवे फ्रॉम it, या फिर स्टिमुलस से दूर जाएँगे, ठीक है, स्टिमुलस से दूर भागेंगे। लेकिन कुल मिलाकर के टर्निंग होगी, टर्निंग होगी तभी ये tropism होगा, तभी ये मूवमेंट ट्रॉपिक मूवमेंट कहलाएगा। और इस ट्रॉपिक मूवमेंट में क्या ग्रोथ होता है? बिल्कुल ग्रोथ होता है, ठीक है। ये ऐसा मूवमेंट होता है जिसमें कि ग्रोथ होता है, ओके। ग्रोथ का मतलब कि आपको उतनी दूरी तय करनी ही पड़ेगी और करके ही उस स्टिमुलस के पास पहुँचना पड़ेगा, ठीक है। ग्रोथ का मतलब कि बिना हम चले राम प्रसाद या मोहन प्रसाद के घर पे नहीं पहुँच सकते, तो हमको चलना पड़ेगा। तो प्लांट का भी वो ऑर्गन वहाँ तक पहुँचने के लिए, उस स्टिमुलस तक पहुँचने के लिए अपने आप को बड़ा करता है, बड़ा करता है, बड़ा करता है, ठीक है। यानी कि इसमें क्या होता है, ग्रोथ होता है। और ग्रोथ कैसे होगा बच्चों? अगर ग्रोथ हो रहा है तो it means कि इस, मैं कहाँ लिखूं, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ बेटा, इसमें आप लोग ऐड कर लेना। अगर ग्रोथ हो रहा है तो it means कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सेल डिवीजन होगा, ठीक है, सेल डिवीजन है ना, क्योंकि ग्रोथ किसकी वजह से होता है, ग्रोथ होता है सेल की संख्या बढ़ने की वजह से। तो ये एक ऐसा मूवमेंट होगा, एक ऐसा मूवमेंट जिसमें कि ग्रोथ होगा, ठीक है ना। प्लांट्स का वो ऑर्गन पार्ट, पूरा प्लांट जो है वो ग्रोथ करेगा, मतलब प्लांट बड़ा हो रहा है, धीरे धीरे प्लांट बड़ा हो रहा है। आप छोटे से पौधे को बड़ा होते हुए देखते हैं ना, तो छोटे से पौधा बड़ा पौधा, बड़ा छोटा सा पौधा था और वो बड़े ट्री में, वृक्ष में कन्वर्ट हो गया। कैसे? क्योंकि उसमें सेल डिवीजन हुआ है और सेल की संख्या बढ़ी है, ठीक है। तो इतनी सारी बातें आपको समझ में आ गई। तो पहली बात कि tropism का मतलब, तो tropism में ट्रोपस होता है, ट्रोपस का मतलब होता है टर्न करना, किसकी तरफ टर्न करना, स्टिमुलस की तरफ टर्न करना। कौन टर्न करेगा, तो प्लांट्स का ऑर्गन टर्न करेगा। क्या वो स्टिमुलस की तरफ ही टर्न करेगा? नहीं, स्टिमुलस की तरफ भी टर्न कर सकता है या उसके, उससे दूर भी जा सकता है, ठीक है। इसमें स्टिमुलस क्या होगा, तो स्टिमुलस कुछ भी हो सकता है, जैसे कि लाइट हो सकता है, वाटर हो सकता है, केमिकल्स हो सकता है, ये सब स्टिमुलस है, ठीक है, मतलब इनकी तरफ ही आपको मुड़ना है, ओके, या इनसे दूर आपको जाना है, लाइट से या तो भागना है या लाइट की तरफ जाना है, ओके। क्या इसमें ग्रोथ होता है इस मोमेंट में? यस, इस मोमेंट में ग्रोथ होता है, ठीक है। ये growth movement वाला, मतलब ये जो है tropism है, ये growth movement है ये, ठीक है ना, मतलब कि ये ऐसा मोमेंट है जिसमें कि ग्रोथ होता है। तो ग्रोथ होता है, it means क्या इसमें सेल डिवीजन पाया जाता है? हाँ, इसमें सेल डिवीजन पाया जाता है, क्योंकि बिना सेल डिवीजन के ग्रोथ पॉसिबल नहीं है। तो ग्रोथ हो रहा है मतलब, मतलब कि इसमें सेल की संख्या बढ़ रही है। यहाँ तक की सारी बातें क्लियर हो गई बच्चों। अब देखिए टाइप्स ऑफ tropism, अगर हम tropism की बात करें तो कितने तरीके का पाया जाता है। अगर हमने स्टिमुलस ले लिया है लाइट, ठीक है, तो पहला हमारा tropism होगा जिसको हम बोलेंगे phototropism, ठीक है। phototropism का मतलब क्या हो गया? लाइट, ठीक ना, फोटो मीन्स होता है लाइट और tropism का मतलब होता है टर्न करना, लाइट की तरफ टर्न करना या लाइट से दूर भागना, ठीक है ना, दोनों तरीके की टर्निंग हो सकती है, ये याद रखना, ठीक है। टर्निंग जो होगा ये दोनों तरीके का हो सकता है, लाइट की तरफ भी हो सकता है या लाइट से दूर भागना भी हो सकता है, ठीक है, इसको phototropism. अगर लाइट की तरफ अगर प्लांट टर्न कर रहा है तो इसको हम पॉजिटिव phototropism कहेंगे, और अगर लाइट से दूर जा रहा है तो इसको हम नेगेटिव phototropism कहेंगे। तो phototropism जो होगा ये दो तरीके का होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव, ठीक है। अब आपको प्लांट में पूछा जाएगा कि प्लांट में कौन सा हिस्सा जो होता है जो पॉजिटिव शो करता है और कौन सा हिस्सा नेगेटिव शो करता है। तो अगर आप एक प्लांट को देख रहे हैं तो इस प्लांट में देखिए यहाँ पर सन है, ठीक है, तो सनलाइट यहाँ मिल है, ठीक है ना। अब प्लांट का यहाँ से हिस्सा देखिए, प्लांट यहाँ से सन तो कह रहा है, इसमें स्टिमुलस क्या है, इसमें स्टिमुलस है लाइट, ठीक है, लाइट हमने ले लिया है स्टिमुलस, मैंने शायद कहीं लिखा है, अच्छा नहीं लिखा है मैंने, आप देख लेना, ठीक है ना, इसको कहीं लिख लेना कि इसमें स्टिमुलस क्या है, स्टिमुलस, ठीक है, इसमें स्टिमुलस क्या लिया है हमने, इसमें हमारा स्टिमुलस है लाइट, ठीक है, लाइट हमने स्टिमुलस ले लिया। तो लाइट कह रहा है प्लांट को कि मेरी तरफ आओ, है ना, मेरी तरफ आओ। तो प्लांट का कौन सा हिस्सा सन उस लाइट की तरफ जा रहा है, तो प्लांट का ये हम देखते हैं शूट सिस्टम जो होता है, एक प्लांट के दो भाग होते हैं, ये जमीन से नीचे क्या है, रूट सिस्टम है, और इसके ऊपर क्या है, ये शूट सिस्टम है। तो शूट सिस्टम जो है ये लाइट की तरफ जा रहा है, ठीक है ना, इस वजह से ये धीरे धीरे ऐसे बड़ा होता जाता है, है ना, इसमें लाइट की तरफ जा रहा है, यानी कि इसमें जो मूवमेंट हो रहा है ये लाइट की तरफ हो रहा है। लेकिन अगर हम रूट की बात करें तो लाइट से ये दूर भाग रहा है, लाइट तो ऊपर बुला रहा है, लेकिन रूट क्या कहता है कि नहीं नहीं उधर नहीं आएंगे ना, वो तो नीचे जा रहा है, ठीक है। तो लाइट ऊपर है, कहता है अरे मैं तो यहाँ हूँ, तुम कहाँ जा रहे हो, तो ये रूट कहाँ जा रहा है, नीचे जा रहा है, ठीक है, उसके अपोजिट। तो यही बात कही जा रही है कि स्टिमुलस की तरफ भी हो सकता है, ठीक है, स्टिमुलस की तरफ हो सकता है या स्टिमुलस से दूर हो सकता है, टर्निंग, टर्न करेगा लेकिन, ठीक है। तो इस तरीके से शूट सिस्टम ऊपर कहता है कि हाँ हाँ आ रहे हैं, ठीक है ना, लाइट की तरफ, और रूट सिस्टम कहता है नहीं नहीं मैं तो नीचे जा रहा हूँ, ठीक है ना, वो नीचे की तरफ जाता है। तो दो अपोजिट डायरेक्शन में ये इस तरीके से मूव करते हैं, लेकिन कुल मिलाकर के पौधा धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, यानी कि इसमें मूवमेंट तो हो रहा है अपनी जगह पर बैठे बैठे ही, लेकिन वो क्या हो रहा है, मूव कर रहा है, चल रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है ना, उसमें मूवमेंट प्लांट में हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से लाइट को लेकर के अगर मूवमेंट होता है तो इस तरीके के मूवमेंट को हम बोलते हैं phototropism, ठीक है। अब देखिए इसमें शूट सिस्टम को हम बोलेंगे कि ये पॉजिटिव phototropism शो करेगा, यदि लाइट की दिशा में ही जा रहा है तो ये पॉजिटिव शो करेगा, और नेगेटिव कौन शो कर रहा है, इसका रूट सिस्टम, जो रूट सिस्टम होगा वो नेगेटिव phototropism शो करेगा, यानी कि लाइट से ये दूर भाग रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला। दूसरा मान ले लेते हैं geotropism. geotropism का मतलब होता है इसमें स्टिमुलस जो है हमारी ग्रेविटी, ग्रेविटी यानी कि अर्थ क्या कर रहा है, अर्थ हर एक चीजों को अपनी तरफ खींचता है, ठीक है ना। ये हर चीजों को, धरती पर जो कुछ भी है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कैपेसिटी होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, ग्रेविटी बोलते हैं, ठीक है। इस मार्कर को अगर मैं छोड़ दूंगी तो ये ऊपर इधर इधर नहीं जाएगा, बल्कि ये कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा, क्योंकि अर्थ क्या कर रही है, इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, ग्रेविटी। ओके, तो अब हमारा जो यहाँ पर tropism है, जो स्टिमुलस है वो ग्रेविटी है। अगर ग्रेविटी प्लांट्स को अपनी तरफ बुला रही है, ठीक है, तो कौन, कौन सा हिस्सा प्लांट का ग्रेविटी की बात मान रहा है और उसकी तरफ जा रहा है, जो उसकी तरफ जाएगा वो पॉजिटिव शो करेगा, जो उसकी तरफ नहीं जाएगा वो नेगेटिव शो करेगा। तो अगर हम एक प्लांट की बात करें, ठीक है, यहाँ पर मैंने एक दूसरा प्लांट ले लिया, तो इसमें ग्रेविटी की तरफ कौन जा रहा है, देखिए ये ग्रेविटी नीचे धरती की तरफ है ना, नीचे की तरफ कौन जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि रूट सिस्टम, ठीक है, ये पूरा जो रूट सिस्टम होता है वो नीचे की तरफ जा रहा है, लेकिन शूट सिस्टम कहाँ जा रहा है, शूट सिस्टम तो ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, तो ऊपर की तरफ जा रहा है, ग्रेविटी कह रहा है अरे मैं नीचे बुला रहा हूँ, और ये कहाँ जा रहा है, ऊपर जा रहा है, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर शूट सिस्टम जो होगा वो नेगेटिव शो करेगा और रूट सिस्टम जो होगा वो पॉजिटिव geotropism शो करता है, ठीक है। नेक्स्ट है hydrotropism. hydrotropism में जो स्टिमुलस है वो क्या है, वाटर, ठीक है। ये हाइड्रो वर्ड जो है ना, इसका मतलब होता है वाटर, तो यहाँ पर स्टिमुलस वाटर हो गया। अब पानी की तरफ प्लांट्स का जो पार्ट है ना, जो ऑर्गन वाटर की तरफ जाएगा वो तो पॉजिटिव शो करेगा, और जो वाटर की तरफ नहीं जाएगा वो नेगेटिव शो करेगा, ठीक है। तो जो कहना मानता है और कहे, कहे अनुसार काम करता है वो पॉजिटिव, जो कहे अनुसार काम नहीं कर रहा है वो नेगेटिव, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, hydrotropism. तो hydrotropism में हम देखेंगे कि पानी तो यहाँ है, है ना, वाटर टेबल मतलब नीचे जमीन के नीचे पानी होता है, और जो रूट होता है वो रूट उस वाटर की तलाश में, पानी कहता है कि थोड़ा और नीचे आओ, मैं यहाँ हूँ, तो इसने कहा ओके ओके, है ना, अपने सेल को और इसने बढ़ाया, ठीक है, सेल डिवीजन किया। यहाँ से देखो मैसेज मिलता है, ठीक है, यहाँ पर जो रूट कैप है ना, रूट का यहाँ पे लास्ट में जो रूट कैप होता है, इस रूट कैप ने में का रिसीविंग जोन, मतलब इसने मैसेज को रिसीव किया कि पानी कहाँ है, और इस मैसेज को यहाँ से रिसीव करके पूरे रूट को ये ट्रांसफर कर रहा है, यानी कि रिएक्शन जोन है ना, पूरे पूरा जो रूट है पूरा रूट ही रिएक्शन करेगा, तो रिएक्शन जोन। अब इस तरीके से पूरा रूट सेल डिवीजन करेगा कि मैसेज मिला है, रूट कैप ने मैसेज लिया है कि पानी थोड़ा नीचे और भी है तो हमको वहां तक पहुंचना पड़ेगा। देखिए वाटर टेबल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और हमारा ये जो है रूट, हमारा वाटर टेबल देखो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ना, और रूट यहाँ है, तो इसने मैसेज रिसीव किया कि पानी और नीचे है और पूरे रूट को मैसेज दिया कि सेल डिवीजन करो, संख्या बढ़ाओ, थोड़ा और नीचे, थोड़ा और नीचे, ठीक है। तो धीरे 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 संख्या बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी और रूट बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा और धीरे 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 ये क्या होता जाएगा, वाटर टेबल के पास पहुंच जाएगा। तो फिर ये यहाँ से वाटर को एब्जॉर्ब करेगा और पूरे प्लांट्स को ये सप्लाई करेगा, ठीक है। तो बच्चों पानी जिधर बुला रहा है, वाटर कह रहा है कि मैं यहाँ हूँ आ जाओ, तो इसकी तरफ कौन जा रहा है, रूट इसकी तरफ जा रहा है, लेकिन शूट किधर जा रहा है, शूट ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। शूट को ऊपर खींच रहा है सन, ठीक है, सन इसको खींच रहा है, मतलब ये तो ये phototropism शो कर रहा है और ये यहाँ पर क्या hydrotropism शो कर रहा है, ठीक है। तो hydrotropism है ना, देखिए hydrotropism की अगर हम बात करें तो इसमें स्टिमुलस तो वाटर हो गया और इसमें पॉजिटिव कौन शो कर रहा है, कौन पानी की तरफ जा रहा है, तो रूट जा रहा है, यानी कि रूट कहना मान रहा है वाटर का कि मेरे पास आ जाओ, तो रूट सिस्टम जा रहा है, ठीक है। तो रूट यहाँ पर पॉजिटिव शो करेगा और शूट सिस्टम जो होगा वो नेगेटिव शो करेगा। अब यहाँ पर एक बात लिखी गई है कि जो रूट नीचे की तरफ जा रहा है, तो नीचे की तरफ रूट के जाने पर दो स्टिमुलस काम कर रहे हैं, एक तो ग्रेविटी, ग्रेविटी भी कह रही है उसको नीचे की तरफ आओ, और एक पानी है ना, पानी कह रहा है कि नीचे की तरफ आओ तब यहाँ जाकर के मैं मिलूंगा और तब तुमको पानी मिल पाएगा, ठीक है। तो दोनों में से कौन सा ज़्यादा स्ट्रांग होगा रूट के मूवमेंट में और रूट के डेवलपमेंट में, ठीक है। रूट बड़ा होता जा रहा है, बड़ा होता जा रहा है और वो नीचे जा रहा है, तो नीचे जाने जा रहा है, दोनों स्टिमुलस में से कौन सा स्टिमुलस इसको स्ट्रांगली अपनी तरफ खींच रहे हैं, तो बच्चों इसमें वाटर, ठीक है, क्योंकि वो वाटर, वाटर की पूरे पौधे को ज़रूरत है, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रेविटी स्टिमुलस भी काम कर रहा है, लेकिन बहुत ही स्ट्रांगली यहाँ पर काम कर रहा है वाटर, ठीक है। तो यही कहा जा रहा है कि hydrotropism स्ट्रॉन्गर देन geotropism, है ना। geotropism तो है, ये स्टिमुलस तो है, लेकिन प्लांट को चाहत है पानी की, ठीक है, तो वो geotropism की वजह से अपने अंदर सेल डिवीजन करके और नीचे की तरफ नहीं जा रहा है, बल्कि वो hydrotropism की वजह से जा रहा है, मतलब पानी की तलाश में जा रहा है। तो hydrotropism यहाँ पर ये ज़्यादा, मतलब यहाँ पे पानी जो होगा वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस होगा, तो hydrotropism stronger than geotropism. Okay, next बच्चों हमारा chemotropism. देखिए chemotropism का मतलब होता है केमिकल्स, ठीक है, केमिकल्स अपनी तरफ बुलाएगा और केमिकल्स की तरफ टर्न करना, ठीक है, इसको हम बोलते हैं chemotropism, है ना। अब इसमें स्टिमुलस क्या है, इसमें स्टिमुलस हम लेंगे केमिकल्स लेंगे, ठीक है। अब इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ। एग्जाम्पल जैसे हमने ले लिया फंजाई। आप देखते हैं कि फंजाई कहाँ होते हैं, जहाँ पर आ, कहीं मॉइस्चर है, ठीक है। आप देखते हैं ना कि अगर कॉपी किताब कहीं ऐसी जगह पे रह जाए जहाँ का थोड़ा वहाँ पे मॉइस्ट है, मॉइस्चर है बारिश के दिनों में, और कॉपी किताब कहीं ऐसे रह जाए जहाँ बहुत मॉइस्चर है, तो धीरे धीरे आप देखते हैं कि उसके ऊपर ब्लैक ब्लैक फंग, पहले वाइट फंगस लगते हैं, वो धीरे धीरे ब्लैक फंगस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ब्लैक ब्लैक हो जाता है और उसमें एक अजीब सी स्मेल आती है, वहाँ पे एक अजीब सी गंध आती है, ठीक है। तो वो जो होता है ये, वो वहाँ पर एक केमिकल सिक्रीट हो रहा है, ठीक है ना, एक केमिकल वहाँ पर रिलीज हो रहा है, तो फंजाई उस केमिकल के प्रति क्या हो रहा है, अट्रैक्ट हो रहा है ना। मॉइस्चर से वहाँ पर एक अजीब टाइप का एक केमिकल्स रिलीज होगा और जिसकी वजह से फंगस को वो क्या कर रहा है, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। तो वहाँ पर फंगस जाएंगे और फंगस आप देखेंगे कि वहाँ पर फंगस बढ़ जाते हैं, ठीक है ना, अट्रैक्ट हुए और फंगस गए और फंगस वहाँ पर धीरे धीरे डेवलप कर जाते हैं, ठीक है। तो ये जो एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल है ये केमिकल्स, केमिकल्स के प्रति अट्रैक्ट हो रहे हैं। दूसरा है पॉलन ट्यूब। देखिए पॉलन ट्यूब, पॉलन ग्रेन्स और पॉलन ट्यूब, देखिए जब पॉलन ग्रेन्स, पॉलन ग्रेन्स जब पॉलन पॉलन सैक से, पॉलन सैक होता है, जैसे बच्चों ये देखो, अब मान लो कि ये पॉलन सैक है, ठीक है, यहाँ से पॉलन ग्रेन निकलते हैं और सपोज करो कि ये स्टिग्मा है, तो पॉलन ग्रेन्स यहाँ से होकर के स्टिग्मा पर जाते हैं। स्टिग्मा पर जाने के बाद ये यहाँ से पॉलन ट्यूब बनाते हैं। पूरा डायग्राम मैं आपको दिखा देती हूँ, शो कर देती हूँ। ये यहाँ से क्या करते हैं, पॉलन ट्यूब बनाते हैं। ये पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं ना, ये पॉलन ट्यूब बनाते हैं और पॉलन ट्यूब बना करके उस पॉलन ट्यूब के अंदर मेल गैमेट पाए जाते हैं। उस पॉलन ट्यूब के अंदर मेल गैमेट पाए जाते हैं। तो है क्या ये, देखो पॉलन ग्रेन्स होते हैं जो कि पॉलन ट्यूब बनाते हैं और ये ट्यूब, ठीक है, अब इसमें मेल गैमेट होता है, ओके। अब इस मेल गैमेट को ओव्यूल के अंदर पहुंचाना जरूरी होता है, क्योंकि ओव्यूल के अंदर क्या पाया जाता है, इसके अंदर पाए जाते हैं फीमेल गैमेट, ठीक है। तो ओव्यूल के अंदर पहुंचाना है एम्ब्रियो सैक तक, है ना। तो अब ये जो पॉलन ट्यूब होता है वो सीधे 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 कैसे बढ़ते हुए ओव्यूल तक पहुंच जाता है। पॉलन ग्रेन्स बहुत सारे आ गए स्टिग्मा के ऊपर, ठीक है। डायग्राम मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे कि ये डायग्राम देखिए है, है ना, यहाँ पर आपको पॉलन ट्यूब दिखाई दे रहा है, पॉलन ट्यूब, और कहाँ जा रहा है ये, ओव्यूल के पास, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात ये आती है कि जो बहुत सारे पॉलन ग्रेन्स हैं, इन पॉलन ग्रेन्स को कैसे पता है कि ये इस पॉलन ट्यूब को प्लांट के इसी हिस्से में ऐसे ऐसे बड़े करते हुए और ओव्यूल तक लेके जाना है, ठीक है, ओव्यूल तक लेके जाना है, हमको एम्ब्रियो सैक तक लेके जाना है, ठीक है। ये बात इनको कैसे पता रहता है, तो इनको पता रहता है कैसे बच्चों, ये केमिकल्स के द्वारा, एम्ब्रियोसेक ओवरी के ओव्यूल एम्ब्रियोसेक के द्वारा एक केमिकल्स रिलीज किया जाता है, जिस केमिकल्स से इनको पता पड़ता है कि हमको इसी डायरेक्शन में जाना है, ठीक है। हमको इस डायरेक्शन में जाते हुए, जैसे जंगल में कहीं आप भटक गए हैं तो अगर आपके पास कंपास है ना, तो हमको पता रहता है, वो बता रहा है, डायरेक्शन बता रहा है कि इधर चलो इधर चलो, ठीक है, हम उस डायरेक्शन को पकड़ के चलते हैं। बिल्कुल यहाँ पर भी यही होता है। प्लांट्स ने, एम्ब्रियोसेक ने क्या किया है, एक केमिकल्स रिलीज किया है और उस केमिकल्स को पकड़ करके पॉलन ट्यूब, पॉलन ग्रेन जो है वो अपने पॉलन ट्यूब को उधर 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 उस केमिकल्स के डायरेक्शन में भेजते भेजते और जहां तक पहुंचाना है मेल गैमेट को वहां तक ये पहुंचा देते हैं, ठीक है। तो केमिकल्स की तरफ इसमें मूवमेंट हो रहा है, है ना। तो ये होता है सेकेंड एग्जाम्पल chemotropism का आपने देखा, ठीक है। इसमें स्टिमुलस क्या है, इसमें स्टिमुलस है केमिकल्स। केमिकल्स की या तो केमिकल्स की तरफ जाएंगे या फिर उस केमिकल से दूर भागेंगे। कोई ऐसी स्मेल होती है ना जो हमको अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, फ्लावर्स की, अच्छी फ्लावर्स की खुशबू है तो हम उधर जाते हैं, लेकिन अगर कहीं से बहुत गंदी स्मेल आती है तो वहाँ से हम दूर भागते हैं। तो या तो उस केमिकल की तरफ अट्रैक्ट होंगे या केमिकल से दूर जाएंगे, दोनों ही कहलाएगा chemotropism. और यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि ये केमिकल्स की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है। ये दो एग्जाम्पल हो गए chemotropism के। अब बच्चों आपका एक लास्ट बचा हुआ है, वो है हमारा thigmotropism. देखिए thigmotropism में, इसको thigmotropism को हम स्टीरियोट्रॉपिज्म भी कहते हैं। इसमें स्टिमुलस क्या है, टच या सपोर्ट, ठीक है, कोई सपोर्ट चाहिए। अब ये हम प्लांट देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनका स्टेम जो होता है ये वीक होता है, कमजोर होता है, तो इसके स्टेम को ऊपर ग्रो करने के लिए किसी न किसी सपोर्ट की जरूरत होती है, ठीक है। यदि सपोर्ट है तो ये प्लांट में आपको ग्रोथ रैपिडली दिखाई देगा, आपको तेजी से ग्रोथ दिखाई देगा। लेकिन अगर आपने सपोर्ट नहीं दिया है तो वो जो ग्रोथ रेट होती है ना वो कम हो जाती है, धीरे धीरे ये ग्रो करता है, ओके। और अगर आपने इसमें सपोर्ट दे दिया ऐसे प्लांट को जिनमें टेंड्रिल पाया जाता है, जिनको सपोर्ट की ज़रूरत होती है, और सपोर्ट मिलते ही जो मतलब रैपिडली ग्रो कर सकते हैं, ऐसे अगर प्लांट है और अगर आपने इनको सपोर्ट दे दिया, ठीक है, तो आप देखेंगे कि इनके टेंड्रिल उस सपोर्ट को केवल 10 मिनट्स में आप देखेंगे कि उसके चारों तरफ ये कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो चारों तरफ से उस सपोर्ट को ये कवर करके और ग्रो करने के लिए रेडी हो जाते हैं। जैसे कि हमारा एक ये मनी प्लांट का पौधा है। अब इस मनी प्लांट का पौधा अपने आप ये अगर ग्रो करता है विदाउट सपोर्ट, तो आप देखेंगे बहुत ही इसका ग्रोथ रेट स्लो है, ठीक है, धीरे धीरे ये ग्रो करेगा। लेकिन अगर हमने यहाँ पर एक सपोर्ट कोई दे दिया, कोई भी हमने एक वुडी स्टेम, एक लकड़ी मतलब जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, है ना, ऐसे वुडी यहाँ पर हमने अगर इसमें यहाँ पर स्टिक लगा दिया, और अब आप देखेंगे कि जैसे ही हमने इसको ये सपोर्ट दिया, इसका जो ये टेंड्रिल है, ये टेंड्रिल उसको इसको इन सर्कल कर लेगा, मतलब टेंड्रिल इसके चारों तरफ घूम जाता है, ठीक है, इसके चारों तरफ ये घूम जाएगा और इसको पकड़ लेगा, ठीक है ना, यानी कि सपोर्ट को इसने क्या कर लिया, पकड़ लिया। और ये काम आप देखेंगे कि केवल आपको 10 मिनट के अंदर दिखाई देगा कि इसने ये सपोर्ट को पकड़ लिया है। अब इसका ग्रो रैपिडली होगा, तेजी से ये टेंड्रिल ग्रो करता जाएगा, इसमें सेल डिवीजन होगा और देखते ही देखते बहुत ही कम समय में आपको दिखाई देगा कि कुछ ही दिनों में कि अब मनी प्लांट का ये पौधा जो है काफ़ी बड़ा हो रहा है। आप देखते हैं ना कि ये पूरा धीरे धीरे कवर कर लेता है। अगर कुछ भी हमने इस तरीके का डिज़ाइन बनाना चाहते हैं घर में तो हम इसे इस तरीके से उसको सपोर्ट दे देते हैं। तो मनी प्लांट का पौधा भी इस तरीके से सपोर्ट को पकड़ करके उसी डायरेक्शन में ये ग्रो करता है। होते हैं ना कुछ लोग ऐसे जिनको थोड़े से सपोर्ट की ज़रूरत होती है, अगर उनके अंदर टैलेंट बहुत है, ठीक है, ग्रो कर सकते हैं, बट थोड़े से सपोर्ट की ज़रूरत होती है, थोड़ा सा सपोर्ट कर दिया और वो जो होते हैं वो उसमें अपनी मेहनत लगा करके और देखिए बहुत ही तेज़ी से वो ग्रो कर जाते हैं। बस वैसे ही यहाँ पर भी एक छोटे से सपोर्ट की ज़रूरत होती है। ऐसे ही सपोर्ट करते हैं टीचर। बहुत सारे ऐसे टीचर होते हैं जो कि स्टूडेंट्स के टैलेंट को पहचान करके और उनकी उंगली पकड़ते हैं, उनको थोड़ा गाइड कर देते हैं और वो बच्चे बहुत कुछ कर दिखाते हैं, ठीक है, वो स्टार की तरह से चमक करके दिखाते हैं, बिल्कुल चंद्रगुप्त जैसे। अब देखिए चंद्रगुप्त एक सामान्य बालक था, ठीक है, जिसमें टैलेंट देखा किसने, चाणक्य ने, और चाणक्य ने टैलेंट देख करके उस चंद्रगुप्त बालक को उसका हाथ पकड़ करके और चंद्रगुप्त को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया, मतलब एक महान शासक चंद्रगुप्त है ना, चंद्रगुप्त मौर्य बना दे, बना दिया। तो एक सपोर्ट की ज़रूरत थी, ठीक है, टैलेंट तो था, टैलेंट तो है, ग्रो कर सकते हैं, लेकिन एक सपोर्ट, एक गाइडेंस की ज़रूरत है जो यहाँ पर हमने खड़ा कर दिया। अब इसको पकड़ करके ये प्लांट ग्रो कर जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का अगर प्लांट में मूवमेंट आपको दिखाई देता है, है ना, अपने टेंड्रिल के द्वारा अगर ये मूव करते हैं तो इसको हम बोलते हैं thigmotropism, जिसको स्टीरियोट्रोपिज्म भी कहा जाता है, ठीक है। तो बच्चों आज हमने ये tropism या ट्रॉपिक मूवमेंट ये पूरा आज हमने डन कर लिया। नेक्स्ट हम कल बढ़ेंगे आगे नास्टिक मूवमेंट की तरफ, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। Okay, have nice day.